हेलो फ्रेंड वल्कम टो इस्टेडि न्यूज आज हमारा गर्तंत दिवस है सो आप सभी को गर्तंत दिवस की धेड़ सारी बधाईया आज हम इस वीडियो में इस्टैचू अफ इक्वैलिटी के बारे में जानेंगे जो पूरे विश्व को समानता का संदेश देगी ये इस् सोलो फिट है और इसे समानता की मुर्ती की नाम से जाना जाएगा जैसे सर्दार बल्लब भाई पटेल जी की मुर्ती है आप सब जानते हैं गुजरात में जिसे इस्टैचू अफ यूनिटी यानि एक्टा की मुर्ती की नाम से जाना जाता है उसी तरह इसे भी स्टैचू यानि समानता की मुर्ति के नाम से जाना जाएगा आप सभी सरदार बल्लब भाही पटेल जी के बारे में तो जानते ही होंगे यह भारती राजरेता और स्वतंतरता कारे करता थे इन्हीं की एक विसाल मुर्ति की प्रतिमा है जिसे इस्टैचू ऑफ यूनिटी के नाम से जान हुई है ठीक है तो यह जो रामा नुजा चायर जी की प्रतिमा है इस्टैचू ऑफ इक्वैलिटी इसका एनुग्रेशन हमारे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी पांच फरवरी को करेंगे इनके जन्म से लेके अब तक 1000 साल पूरे हो गए हैं और यह मुर्ति पांच धा मंदिर बनाये गया है इनका इसमें टोटल दो मुर्तियां स्थापित होंगी इस भवे मंदिर में इस प्रोजेक्ट में लगभग सौ करोड का लगत आ रहा है जो 45 एकर छेतर में फैला होगा यह पूरा मंदिर यह मंदिर भारत की तेलंगाना राज के हैदराबार सहर में ब पूरा डिजाइन है पूरी तरह से कंप्लीट होने वाला है इसमें कई आधुनिक सुविधाएं होंगी जैसे एजुकेशन के लिए लाइब्रेरी होगी गैलरी होगी और संत रामानुजाचार के जीवन से जुड़ी कई कहानिया जो वीडियो में चलेंगी कई सारे फोटो गई थी अगर चिनना जीयर के बारे में जाने तो यह वर्तमान समय में श्री वैश्णो संप्रदाय के प्रचारक और दछीड भारती संत सन्यासी उन्होंने भारत नेपाल से लेकर वीदेशों तक वैश्णो धर्म का प्रचार किया है और वैदिक संस्कृत गुरूकुलों का संचालन भी किया है और यह संत रामानुजाचार द्वारा लागू विशिष्ट द्वैत दर्सन का पालन करते हैं यह भगवान विश्णों के अराधक हैं और इन्हें कई भासाएं आती हैं और यह संस्कृत भासा के विद्वान हैं भारत में पहली बार समानता की बात करने वाले संत रामानुजाचारी जी ही थे इसलिए इस भव मंदिर में जो दो मुर्तियां इस्थापित होंगी दोनों ही बहुत इंपोर्टेंट हैं जो एक गर्भग्री में मुर्ति रखी जाएगी वह 120 किलो सोने की होगी 120 किलो की इसलिए क्योंकि यह धर्ती पर 120 वर्स तक रहे थे इसलिए यह 120 किलो सोने की बनवाई जा रही है और यहीं पर एक कमरा होगा जहां पर लोग ध्यान करेंगे पूजा करेंगे और जो दूसरी मुर्ति है जो 260 फिट लंबी पाच धातुए से मिलकर बनाई जा रही है और यहीं पर डिजिटर लाइब्रेरी रिसर्च स यह सब आप यहां देख सकते हैं और इनके जीवन से जोड़ी कहानियों को दर्साने वाला एक ओमनी मैक्स थेटर होगा और एक प्राचीन भारती गरंतों के पुस्त को के लिए भी एक लाइब्रेरी बनाई जा रही है इस पूरे प्रोजेक्ट को स्री चिन्ना जीर स्वाम के अनुसार DNV प्रसाद और दच्छिड भारती फिल्मों के आर्ट डारेक्टर आनंद सही ने इसका पूरा डिजाइन आर्किटेक्ट किया है इस प्रोजेक्ट के डिजाइन में करीब दो साल लगे हैं आप समझ सकते हैं कि कितना काफी बड़ा मंदिर है फिर जाकर यह डि लिए और यह मंदिर उन दुरलब मंदिरों में से एक होगा जो वैश्नों संप्रदाय को मानने वाले संथ पर बना है इस मंदिर के बनने के लिए दुनिया भड़ से लोगों ने डोनेशन दिया है सनातन परंपरा के किसी भी संथ के लिए अभी तक इतना भव्य मंदिर नह में सामीर भी किया गया है इस मंदिर में इस भव मंदिर में बहुत सारे मुजिकल फाउंटेन भी होंगे जिनके जरिये आप रामानुजाचार की गाताय सुन सकते हैं इस मंदिर के निर्माड के लिए राजिस्थान से पत्थर मंगवाए गए हैं और वहीं से कुछ कलाकार भी आए हैं जो पत्थरों पे नकासी करेंगे और मंदिर में टूरिस्ट के लिए फाइफ लेंग्वेज में ओडियो गाइड की सुविधा की गई है फाइफ लेंग्वेज इंग्लिस हिंदी तमिल तेल्गू और कोई दूसरी लेंग्वेज भी है जिसे लोगों को इस मंदि वैशनो संत थे जिनका जन एक हजार सत्रह इस्वी में तमिल लाडू में हुआ था यह विशिष्टा द्वैत वेदान्त के प्रवर्तक थे और काची में इन्होंने अलवार यमुनाजाचार जी से दिख्छा ली थी और स्री रंगम के यती राज नाम के सन्यासी से इन्हों पूरे भारत में घूमकर इन्होंने लोगों को वेदान्त और वैशनो धर्म के बारे में बताया और इन्होंने कई संस्कृत ग्रंथों की भी रचना की उनमें से इंपोर्टेंट है स्री भार्ष्यम और वेदान्त संग्रह इनकी सबसे फेमस ग्रंथ हैं यह पहले संत थे जिन्हों ने बक्ति, ध्यान और वेधानत को जाती बंधनों से दूर रखने की बात की और धर्म मोक्छ जीवन में समानता की पहली बात करने वाले ये पहले संत बने इनके सिश रामानंद थे, ये भी अपनी भक्ति के लिए काफी प्रसिद हुए रामानंद ने विदान्त दर्सन और विशिष्ट अद्वैत विदान्त लिखा था और आगे रामानंद के शिष्ष कबीरदास, रहदास और सूरदास बने इन सबको तो आप सभी जानते ही है संत रामान उजाचार जब 120 वर्स के थे तब 1137 इस्वी में इनका दिहान्द हो गया था तो इनहीं की प्रतीमा का इनुग्रेशन पीएम मोधी 5 फरवरी को करेंगे तो यह थी सारी जानकारी इस टेच्चू अफ इक्वैलिटी के बारे में तो थैंक्स वर वाचिंग इस वीडियो प्लीस लाइक शब्सक्राइब और कम्मेंट